नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए देखते हैं आज की खास खबर।
राजस्थान कांग्रेस के नेता गोविन्द सिंह डोटासरा के महाराणा प्रताप पर दिए वक्तव्य का bjp ने जताया विरोध। राजस्थान कांग्रेस पीसीसी सदस्य गोविन्द सिंह डोटासरा के नागौर में पार्टी कार्यकर्ता बैठक के दौरान अपने बयान में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुई जंग को सत्ता की लड़ाई बताए जाने वाले मामले में अब राजस्थान की राजनीति में भूचाल आ गया है और राजस्थान भाजपा ने डोटासरा को घेरते हुए डोटासरा के ऊपर महाराणा प्रताप का अपमान किए जाने का आरोप लगाया है। इसी क्रम में राजस्थान के चित्तौड़गढ़ विधानसभा से विधायक चंद्रभान सिंह आक्या ने एक बयान जारी कर डोटासरा से अपने बयान पर माफी मांगे जाने की मांग की है। डोटासरा के अपने कथन पर माफी नहीं मांगे जाने की सूरत में इसका हर्जाना कांग्रेस को उठाने व आने वाले दिनों में भाजपा द्वारा आंदोलन करने की चेतावनी भी दी है। Bureau report, Saif news live.
जो हमारे देश के गौरव और हमारे देश की आन और शान महाराणा प्रताप के प्रति उन्होंने ये बताया है कि ये महाराणा प्रताप जो लड़े थे वो सत्ता के लिए लड़े थे और ये उनका कहना बहुत गलत है। उनकी सोच बहुत संकीर्ण है, बहुत छोटी सोच है। इस, इसलिए मैं महाराणा प्रताप जो लड़े थे वो सत्ता के लिए नहीं लड़े थे। मेवाड़ को किसी की अधीनता स्वीकार नहीं करे और मेवाड़ को किसी की स्वतंत्रता के लिए लड़े थे, हम सब लोगों के लिए लड़े थे। उनका सत्ता के लिए कहना बहुत गलत है और इसका हर्जाना आने वाले दिनों में कांग्रेस को पहले भी भुगतना पड़ा है। और ये गोविंद सिंह जी डोटासरा जी, उनकी मानसिकता है बार बार महाराणा प्रताप के प्रति गलत शब्द का उपयोग करना हर बार करते हैं। ये चार पांच बार उन्होंने पहले भी कर लिया और ये सजा गोविंद सिंह जी डोटासरा को नहीं, उनको तो मिलेगी सही, पर आने वाले दिनों में पूरे राजस्थान में और पूरे देश में कांग्रेस को भुगतनी पड़ेगी। कांग्रेस पहले भी पूरी एक दो राज्यों में सीमित रह गई और आने वाले दिनों में एक दो राज्यों में भी वो सीमित नहीं रहेगी, क्योंकि महाराणा प्रताप हमारे मेवाड़ के गौरव हैं, प्रातः स्मरणीय हैं और हम सब लोगों के पूजनीय हैं, प्रातः स्मरणीय हैं। उनके लिए ये शब्द कहना कि अकबर महान, महाराणा प्रताप महान नहीं थे, ये कहना बहुत गलत है। महाराणा प्रताप महान थे, अकबर महान नहीं था, इस तरह के शब्द कहना उनके लिए बहुत गलत है। हम सब लोग उनकी जितनी भी उनकी बुराई करें वो बुराई कम है। हम सब लोग इनकी आने वाले दिनों में इसका बड़ा बहुत बड़ा हम आंदोलन भी करेंगे और इसको इसके गोविंद सिंह डोटासरा को भी भुगतना पड़ेगा और पूरी कांग्रेस को भी भुगतना पड़ेगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु mobile number seven three eight five nine five two seven eight six अथवा seven seven three eight two six seven seven eight six पर संपर्क करें।